नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कंप्यूटर एंड Crack में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। हमारा आज का टॉपिक है वैदिक संस्कृत। हम संपूर्ण वैदिक संस्कृत को हंड्रेड बेहतरीन एमसीक्यू के माध्यम से कवर करेंगे। ये वीडियो आप सभी को उन सभी एग्जाम में हेल्पफुल होगा जहाँ पर Ancient History से क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि आपका पेट का एग्जाम हुआ, या फिर टेट या सुपर टेट या फिर सी टेट या फिर bpsc या फिर cds या nda, इन सब एग्ज़ाम में आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे हम एमसीक्यू के माध्यम से रिवीजन करते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृत का काल किसे माना जाता है? इसका सही आंसर है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईसा पूर्व। इससे पहले के वीडियो में हमने हड़प्पा संस्कृति के बारे में पढ़ा हुआ था, जिसका कार्यकाल आपका पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व माना गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक संस्कृत का काल किसे माना जाता है? जैसा कि आपको पता होगा, ऋग्वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है। एक है आपका पूर्व वैदिक काल, दूसरा है उत्तर वैदिक काल। तो उत्तर वैदिक काल को हमने एक हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक बांटा हुआ है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो आर्य शब्द का सबसे पहले प्रयोग मैक्स मुलर ने किया था और ये इन्होंने अठारह सौ तिरपन में किया हुआ था। इसका अर्थ इन्होंने श्रेष्ठ या कुलीन माना हुआ था। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया है? तो आर्यों के जो आर्कटिक होम का सिद्धांत है इसको तिलक ने दिया है, बाल गंगाधर तिलक, जिसे बीजी तिलक लिखा हुआ है। मैक्स मुलर, यहाँ मैक्स मुलर रहेगा, इन्होंने आर्यों को मध्य एशिया से आया हुआ बताया हुआ है, मध्य एशिया। इसके साथ ही भारत के ही डॉक्टर संपूर्णानंद हैं, उन्होंने भी मध्य एशिया से ही आर्य आए हुए हैं ऐसा कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरंभिक आर्यों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आर्य संस्कृत बोलते थे, ये सही है। वे घुड़सवारी करते थे, हाँ ये भी सही है। वे कई झुंडों भारत पहुँचे, ये भी सही है। वे कई झुंडों भारत आए और पंजाब के आसपास बसना शुरू किया था। वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, ये गलत है। आर्य जो है गांव में रहते थे, ये एक ग्रामीण सभ्यता थी, ठीक है। शहर नगरों में जो है हमारे हड़प्पा के लोग रहते थे, जिसका अध्ययन हमने इससे पहले एक वीडियो में किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की संख्या कितनी है? तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको पता होगा। वेद जो हैं चार हैं, जो कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे कौन से तीन वेद हैं जिनको त्रयी या वेद त्रयी कहा जाता है? तो ये ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को ही त्रयी कहा जाता है। तो आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बाकी समय अथर्ववेद दिया हुआ है तो ये गलत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद को माना गया है। इसमें एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त है और इसको दस मंडल में बांटा गया है। जो ऋग्वेद का अध्ययन करता है उसे होत्री कहते हैं। इसे याद रखिएगा, वैसे आगे भी एक क्वेश्चन आएगा। हमने सभी क्वेश्चंस को कवर किया हुआ है, ये आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पे है, ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? जैसा कि मैंने पहले बताया एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। नेक्स्ट है, यहाँ पे हमको मिलान करना है और पहले में सूची में जो है हमारा वेद दिया हुआ है और दूसरे में उसके यज्ञकर्ता। जैसा कि मैंने पहले बताया, ऋग्वेद को जो अध्ययन करता है उसे होत्री कहते हैं, तो इसका होत्री हो जाएगा। यजुर्वेद का जो अध्ययन करता है उसे अध्वर्यु कहते हैं, तो एक का एक, दो का दो हो जाएगा। और सामवेद के अध्ययनकर्ता को हम उदाती कहते हैं और अथर्ववेद के अध्ययनकर्ता को हम ब्रह्मकर्ता कहते, ब्रह्म ब्रह्म कहते हैं। तो ए का एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसे आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर ये एग्जाम में पूछा रहता है। नेक्स्ट है हमारा, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो जो वैदिक काल के लोग थे, जिन्हें हम आर्य भी कहते हैं, उनको तंबाकू के बारे में जानकारी नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे हमको फिर से सूची को मिलान करना है। सूची से मिलान मैं इसलिए करा रहा हूँ ताकि आपको एक साथ कई क्वेश्चंस का आंसर मिल जाए, इससे आप एक साथ कई क्वेश्चन याद कर लेंगे। इसमें पहली सूची में हमें वैदिक नदियाँ हैं और दूसरी सूची में उनके आधुनिक नाम हैं। तो कुभा, कुभा जो है काबुल की नदी को कहते हैं, ठीक है। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं, क क, ठीक है, या आप अपने आप से एक टिक बना सकते हैं।
पुरुषनी, पुरुषनी जो है ये रावी को कहते हैं। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि यहाँ पे ई का मात्रा है और यहाँ पे भी ई का मात्रा है। कुछ ट्रिक बनाइए जिससे आसानी से आपको याद हो जाए, इससे अच्छा रहेगा आपको एग्जाम में। और सतुद्री, सतलज, देखिए दोनों में स से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और सदन निरा गंडक, ऐसे आप मिलान कर लीजिएगा कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है। हम नेक्स्ट देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये, ये क्वेश्चन है हमारा कि उत्तर वैदिक काल में जो वेद विरोधी थे, मतलब जो वेदों का विरोध करते थे और ब्राह्मणों का विरोध कर, करते थे, ऐसे अध्यापक अध्यापकों को क्या कहा जाता था? तो सही आंसर है श्रमण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। तो वैदिक गणित का जो हमारा महत्वपूर्ण अंग है शुल्ब सूत्र है। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो जो वैदिक युग की संस्कृति है इसके बारे में हमें सूचना है ऋग्वेद से मिलती है। ऋग्वेद एक अच्छा स्रोत है वैदिक युग की जानकारी का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? हमको बताना है कि कौन सा पहले लिखा गया है, कौन इसके बाद। तो सबसे पहले वेद लिखे गए थे, उसके बाद ब्राह्मण लिखे गए, उसके बाद आरण्यक लिखे गए और उसके बाद उपनिषद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, भारत के राजचिन्ह में प्रयुक्त होने वाले सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? सत्यमेव जयते जो है आपका मुंडक उपनिषद से लिया गया है। कठ उपनिषद में आपका नचिकेता और यम का संवाद है और ये जो उपनिषद है बृहदारण्यक उपनिषद, ये सबसे लंबा उपनिषद है। नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो जो ऋग्वैदिक आर्य थे उनका जो मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। वे ज़्यादातर गायों का पालते थे। नेक्स्ट है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। तो भारतीय संगीत का जो आदि ग्रंथ है वो सामवेद को कहता है। इसे आप ऐसे याद कर सकते हैं, संगीत सामवेद, स स दोनों में है। नेक्स्ट है, प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो प्रथम विधि निर्माता मनु को माना गया है। नेक्स्ट है, कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है। तो कृष्ण भक्ति का जो प्रधान ग्रंथ है वो श्रीमद् भागवत गीता है। नेक्स्ट है, ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? तो ऋग्वेद में जो संपत्ति का प्रमुख रूप है वो गोधन है। गोधन मीन्स गायों का धन। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि ऋग्वेद में ही वैदिक युग का वर्णन है और वैदिक युग के लोग पशुपालन करते थे और ये गायों का पालन करते थे। ये गायों को जहाँ पर इकट्ठे होकर रखते थे उसे गोत्र कहते थे और एक गोत्र में शादी करना अवैध था। नेक्स्ट है, ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो शूद्र का जो उल्लेख है पहली बार दसवें मंडल मिलता है। दसवें मंडल में ही वर्ण व्यवस्था मिलता है, अतः शूद्र का उल्लेख भी यहीं पर होगा। सातवें मंडल में आपका दस राज युद्ध के बारे में वर्णन है, जो कि दस राजाओं के मध्य लड़ा गया था और रावी नदी के तट पर। रावी नदी का पुराना नाम क्या है ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और नौवें मंडल में आपका सोम देवता के बारे में वर्णन किया गया है। सोम देवता जो है ये प्रकृति के देवता माना जाता है इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या अट्ठारह है। नेक्स्ट है, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो वैदिक धर्म के लोग जो थे वो प्रकृति की उपासना करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? पुरंदर का अर्थ होता है किलों को तोड़ने वाला, और ये इसका वर्णन जो है ये इंद्र के लिए किया गया है, तो हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम कहाँ बसे थे? तो आर्य आपको पता है जैसे कि मध्य एशिया से आए हुए थे। हालांकि कई लोगों ने कई चीज़ें बताई हुई हैं, कुछ ने अंटार्कटिका से बताया हुआ है, मगर मध्य एशिया ज़्यादा सटीक बैठता है। और ये जब मध्य एशिया से आए तो ये पंजाब के आसपास बैठे थे, तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? तो वेदों को अपौरुषेय इसलिए कहा गया है क्योंकि इसकी जो रचना है पुरुषों ने न करके देवताओं ने की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है, इसलिए वेदों को अपौरुषेय कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा उलूक कणाद। नेक्स्ट, मीमांसा, जिसे पूर्व मीमांसा भी कहते हैं, दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो भारतीय संस्कृत में छह महत्वपूर्ण भारतीय दर्शन हैं, जिसके बारे में हमको पढ़ना है, जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो मीमांसा के प्रतिपादक जैमिनी हैं। बादरायण जो हैं ये वेदांत दर्शन के प्रतिपादक हैं। जो कपिल हैं ये सांख्य दर्शन के प्रतिपादक हैं। और जो गौतम हैं ये न्याय दर्शन के प्रतिपादक हैं। नेक्स्ट है वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं। मैंने ऊपर ही बताया, इसके बादरायण हैं। जैमिनी जो है मीमांसा के थे। बुद्ध जो है गौतम बुद्ध वे बौद्ध धर्म से हैं। और महावीर जो हैं ये जैन धर्म से हैं, चौबीसवें तीर्थंकर थे। नेक्स्ट है ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? सोम को समर्पित जो मंडल है वह है आपका नौवां मंडल। ये पूर्णतः सोम देवता को समर्पित है और सोम देवता जो है वनस्पतियों के देवता अर्थात प्रकृति के देवता थे। दसवां मंडल जो है आपका ये वर्ण व्यवस्था दिखाता है, वर्ण व्यवस्था के बारे में। इसी में आपका शूद्रों का वर्णन हुआ है पहली बार। सातवां मंडल जो है इसमें दशराज युद्ध के बारे में वर्णन किया गया है, जो कि आपका रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दशराज युद्ध का किस तट पर लड़ा गया? तो दशराज युद्ध है, मैंने पहले ही बताया, रावी नदी के तट पर लड़ा गया। और रावी का उस समय का जो नाम था वो परुष्णी था, ठीक है। और इसका वर्णन जो है सातवें मंडल में है, ऋग्वेद के सातवें मंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मशास्त्रों में भूराजस्व की दर क्या थी? तो जो भूराजस्व की दर थी वो एक बटा छः थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा जाता है? तो आठ सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व जो है इसे हम ब्राह्मण युग कहते हैं। नेक्स्ट है, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? तो अछूत के बारे में जो अवधारणा है ये आपका उत्तर वैदिक काल में हुआ। नेक्स्ट, एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई किस लिए प्रसिद्ध है? इसका महत्व क्यों है बोगाजकोई का? तो बोगाजकोई एक अभिलेख था जिसे चौदह सौ बीसी में लिखा गया था और इससे हमें वैदिक युग की जानकारी मिलती है। और ये फेमस इसलिए था क्योंकि जो अभिलेख प्राप्त हुआ यहाँ पे चार देवताओं का वर्णन मिलता है और ये थे इंद्र, वरुण, मित्र और एक आपके थे नासत्य। इनके बारे में जानकारी मिलता है, इसलिए महत्वपूर्ण था। नेक्स्ट है, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? तो गायत्री मंत्र आपका ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद का जो तृतीय मतलब तीसरा जो मंडल है, ये गायत्री मंत्र इसी में है। और गायत्री मंत्र के जो लेखक हैं वो विश्वामित्र हैं, विश्वामित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय दर्शन को प्रचारित किया। तो न्याय दर्शन जो है गौतम ने प्रचारित किया। इससे पहले बता चुका हूँ, कपिल ने सांख्य दर्शन को, जैमिनी ने मीमांसा को प्रतिपादित किया था। इसलिए बार बार इसे दोहरा रहा हूँ क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है। और ज़्यादातर किताबों में मैंने देखा है कि सभी चीज़ें एक साथ नहीं हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। निष्क से क्या जाने जाते थे, यहाँ ध्यान दीजिएगा, प्राचीन भारत में पूछा हुआ है। निष्क जो है एक गले का हार होता था, ठीक है, तो इसका ऐसा हो जाएगा स्वर्णाभूषण। मगर बाद में निष्क को सोने के सिक्के के रूप में प्रयोग किया जाने लगा। तो प्राचीन भारत में जो है निष्क स्वर्णाभूषण है, लेकिन बाद में निष्क जो है सोने के सिक्के के रूप में प्रयुक्त होने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं, ये आपको पता होगा पतंजलि। नेक्स्ट है, उपनिषद पुस्तकें हैं, तो जो उपनिषद पुस्तकें हैं ये आपका दर्शन पर आधारित हैं, ठीक है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछता है कि किस उपनिषद में सबसे पहले मोक्ष प्राप्ति का वर्णन किया गया है, मोक्ष की चर्चा की गई है। तो इसका आंसर होता है श्वेताश्वर, श्वेताश्वर उपनिषद, ठीक है। तो श्वेताश्वर उपनिषद में ही सर्वप्रथम मोक्ष की चर्चा की गई है। और इससे पहले मैं बता चुका हूँ कि कठोपनिषद में नचिकेता और यम का संवाद मिलता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे हमको मिलान करना है, ठीक है। यहाँ बताना है सूची वन में वेद दिए हुए हैं, सूची टू में दिया गया है कि वो किससे संबंधित थे, कौन सा वेद, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको यहाँ मिलाना है ऋग्वेद। तो जो ऋग्वेद था इसमें आपका प्रार्थनाएँ थी, स्रोत एवं प्रार्थनाएँ ऋग्वेद में। और जो सामवेद था, तो पहले बताया सामवेद संगीत, साम संगीत, तो संगीत हमारा यहाँ पे है संगीतमय स्रोत, तो दो का सी का दो, ठीक है, एक। अथर्ववेद जो है इसमें आपके तंत्र मंत्र और वशीकरण थे, ठीक है। और जो यजुर्वेद है इसमें आपका स्रोत और कर्मकांड है। तो इससे इस हिसाब से हमारा ए का चार, ए का चार, बी का दो, सामवेद का सी का एक और अथर्ववेद डी का तीन, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वाले जो सवाल होते हैं इससे आपको एक साथ कई सारे क्वेश्चन मिल जाते हैं, जैसा कि मैंने पहले ही बताया। अगला क्वेश्चन है, आरंभिक वैदिक साहित्य सर्वाधिक वर्णित नदी है। तो आरंभिक वैदिक साहित्य में अगर सर्वाधिक वर्णित नदी का बात पूछे तो सिंधु है, और अगर पवित्र नदी के बारे में पूछे तो सरस्वती है। नेक्स्ट है, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में है? तो पहले ही बता चुका हूँ मैं कि जो संवाद है ये आपका कठोर उपनिषद में है, कठोपनिषद में। और आपके जो बृहदारण्यक उपनिषद है ये सबसे बड़ा उपनिषद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दर्शन कौन सा है? तो इसको ऊपर बताया हूँ कि ये जो है सांख्य दर्शन से संबंधित है, कपिल मुनि सांख्य दर्शन के प्रतिपादक हैं। नेक्स्ट है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिलते हैं? तो हरियाणा के अतरंजी खेड़ा में खुदाई से हमें लौह धातु के प्राचीनतम प्रमाण मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो ऋग्वेद पर आधारित हमारा सामवेद है, ठीक है। और यजुर्वेद एक ऐसा वेद है जो आपका गद्य व पद दोनों रूप में लिखा गया है। नेक्स्ट है, कर्म का सिद्धांत संबंधित है। तो कर्म का जो सिद्धांत है वो मीमांसा से संबंधित है, और मीमांसा के प्रतिपादक जैमिनी, पहले बताया हूँ। नेक्स्ट, यहाँ पे हमको फिर से मिलान करना है, ऊपर मैंने बताया भी है लेकिन यहाँ पर कुछ शब्द चेंज है, चलिए इसको मिलान कर देते हैं। सबसे पहले आप सामवेद संगीत डी का चार, ठीक है, तो ये आपका ये हो सकता है और ये हो सकता है, ये दोनों कैंसिल, ठीक है। ऋग्वेद में ईश्वर महिमा की गई है, तो ऋग्वेद बी का एक, तो ऑप्शन एक हमारा सही हो रहा है। ए का तीन, अथर्ववेद जो है औषधि से संबंधित है, ऊपर भी बताया हूँ, तो हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो जो चरक संहिता है वो आपका चिकित्सा संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता किसमें चलता है? तो यज्ञ संबंधी जो विधि विधान है ये आपके यजुर्वेद में मिलते हैं। ऋग्वेद में ईश्वर महिमा, सामवेद में संगीत और यजुर्वेद में विधि विधान, और अथर्ववेद जो है उसमें आपका कर्मकांड मिलता है। नेक्स्ट है, वैदिक युगीन सभा क्या थी? तो वैदिक युग में चार समितियां थीं जो राजा की सहायता करती थीं। पहला आपका सभा था, दूसरा आपका समिति थी, तीसरा आपका विदत था और लास्ट आपका चौथा एक गढ़ था। सभा में उच्च वर्ग के लोग बैठते थे और एक प्रकार की मंत्रिपरिषद थी। जो समिति था इसमें आम लोग भी बैठते थे और पूर्व वैदिक काल में इसमें महिलाओं को बैठने का अधिकार था, मगर उत्तर वैदिक काल में यह अधिकार उसे छीन लिया गया। विदत जो था सबसे पुरानी समिति थी और इसमें आपका लूट का धन या फिर उपज का बंटवारा करने के लिए इसको बनाया गया था। और लास्ट आपका जो गढ़ था ये सभा की तरह ही थी और यहाँ पर भी उच्च वर्ग के लोग ही बैठते थे। नेक्स्ट है, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी। तो वैदिक युग में गणतंत्र था, मगर ज़्यादातर राजा के वंश से ही लोगों को चुना जाता था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय दर्शन का आरंभिक विचारधारा है? तो सांख्य जो है भारतीय दर्शन का आरंभिक विचारधारा है और सांख्य दर्शन के जानते ही हैं प्रतिपादक कपिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांता, ये छह जो भारतीय दर्शन है इसकी स्पष्ट अभिव्यक्ति कहाँ मिलती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वैदिक युग में। मैंने पहले ही बताया था कि छह भारतीय दर्शन जो है ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? जो आर्य हैं ये मृदभांड बनाते थे, आभूषण भी और लकड़ी के कार्य भी करते थे, मगर वो लोहार नहीं थे, वे लोहे से कार्य नहीं करते थे। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ सूची एक को सूची दो से मिलाना है। सूची एक में हमारा उपवेद दिया हुआ है और सूची दो में आपका वेद दिए हुए हैं, इसका मिलान करना है। तो जो आयुर्वेद है ये आपका सामवेद सॉरी ऋग्वेद से संबंधित है, और जो आपका धनुर्वेद है ये आपका यजुर्वेद से संबंधित है, और जो आपका गंधर्व वेद है ये सामवेद से संबंधित है, और शिल्प वेद या फिर अर्थशास्त्र जो है अथर्ववेद से संबंधित है। तो ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंशमंडल या गोत्र मंडल कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गोत्र मंडल जो है ये दूसरे से सातवें मंडल को कहते हैं, तो ऑप्शन ए दूसरे से सातवें मंडल को गोत्र मंडल कहते हैं। नेक्स्ट, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो जादुई माया और वशीकरण का जो वर्णन है आपका अथर्ववेद में है, ठीक है। यजुर्वेद में आपका यज्ञ संबंधी है, ऋग्वेद में है महिमा किया गया है ईश्वर का, और सामवेद जो है संगीत से है। नेक्स्ट है, ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो पहले बता चुका हूँ, दस मंडल है। नेक्स्ट है, कौन सा वेद अंशतः गद्य के रूप में ही रचित है? तो हमारे सभी वेद जो हैं पद में है, मगर जो आपका यजुर्वेद है ये गद्य और पद दोनों में है, तो आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियाँ थीं, इसका उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो सभा और समिति को अथर्ववेद में जो है प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है, तो हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? तो मैंने पहले ही बताया विदथ जो था सबसे प्राचीन संस्था थी, और विदथ में आपका आपकी जो उपज होती थी या फिर जो लूट का सामान था इसको बंटवारा करने के लिए इसको बनाया गया था। नेक्स्ट है, ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? तो सबसे प्राचीन जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो शतपथ ब्राह्मण है। ऐतरेय ऐतरेय ब्राह्मण जो है इसमें कहा गया है कि स्त्री जो है वो सभी दुखों का कारण है।
नेक्स्ट है, गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? तो गोत्र व्यवस्था जो है आपका उत्तर वैदिक काल में प्रचलन में आई थी। और ये गोत्र व्यवस्था, ये कुछ जो आर्य थे वे एक समूह में अपने गायों को रखते थे और एक समूह को जो है एक एक गोत्र माना गया था और एक गोत्र में जो विवाह है वो वर्जित है, वर्जित था और वर्तमान समय में भी इसको फॉलो किया जाता है, एक गोत्र में विवाह नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है, अनुलोम विवाह का अर्थ है, तो विवाह जो होते हैं एक अनुलोम विवाह होता है, एक प्रतिलोम विवाह। अनुलोम विवाह होता है अगर लड़का जो है, जो बॉय है, ये उच्च वर्ण का हो और जो गर्ल है ये निम्न वर्ण की, तो इसको अनुलोम विवाह कहते हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। और प्रतिलोम विवाह इसका उल्टा होता है, उसमें जो लड़का है वो निम्न वर्ण का होना चाहिए और लड़की उच्च वर्ण की। देखिए वो भी क्वेश्चन है यहाँ पे, प्रतिलोम विवाह कब माना जाता है? मैंने पहले ही बताया कि लड़का जो है वो निम्न वर्ण का हो और जो लड़की है वो उच्च वर्ण की। तो हमारा ऑप्शन ए क्या है, उच्च वर्ण का पुरुष गलत है, उच्च वर्ण की नारी हाँ, और ऑप्शन भी सही हो जाएगा हमारा। उच्च वर्ण का जो नारी हो और जो पुरुष है निम्न वर्ण का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक युग में यव कहा जाता है, तो यव जो है जौ को कहते थे, ठीक है। व्रीहि किसके लिए प्रयुक्त हुआ है वैदिक युग में? तो चावल के लिए हुआ है व्रीहि। नेक्स्ट, अथर्व का अर्थ है, अथर्ववेद भी है आपका, अथर्व का अर्थ जो होता है पवित्र जादू होता है। नेक्स्ट है, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं, तो अष्टाध्यायी के जो रचनाकार हैं ये आपकी पाणिनि है। नेक्स्ट, कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? तो मनुस्मृति जो है सबसे प्राचीन है। नेक्स्ट, आदि काव्य की संज्ञा किसे दी गई है? तो आदि काव्य की जो संज्ञा है रामायण को की दी गई है। इसको ये याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होइएगा। आदि काव्य रामायण को कहा गया है, न कि महाभारत को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीनतम पुराण है, सबसे प्राचीन पुराण आपका मत्स्य पुराण है। नेक्स्ट, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे कहा गया है? तो पवित्र नदी जो है सरस्वती को कहा गया है और सबसे अधिक बार जिस नदी का नाम लिया गया है वो सिंधु है। नेक्स्ट है, वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी, तो वैदिक समाज की जो आधारभूत इकाई थी वो कुल या कुटुंब था, सबसे छोटा यही था। इसके बाद आपका ग्राम आता था, उसके बाद बीस और सबसे बड़ा जन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऋग्वैदिक काल में किस देवता का सबसे अधिक बार वर्णन किया गया है? इसका सही आंसर है इंद्र। इंद्र का ही 250 बार स्तुति की गई है ऋग्वेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रचना में नारी को सुरा और पासा के साथ तीन प्रमुख बीमारियों में शामिल किया गया है? तो आपकी मैत्री संहिता में ही कहा गया है कि सुरा अर्थात शराब, पासा अर्थात जुआ के समान ही स्त्री तीसरी बुराई है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया गया है? तो ऋग्वैदिक काल में आपका प्रजापति को सर्वोच्च स्थान है और और सभा और समिति को प्रजापति की ही दो पुत्रियाँ कहा गया है और ये वर्णन जो है दो पुत्रियों वाला ये आपका अथर्ववेद में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ हमें यज्ञ के बारे में बताया गया है और इसका मिलान करना है आपका कि कौन सा यज्ञ किस चीज़ को प्रदर्शित करता था। तो आपका पहला ये राजसूय यज्ञ जो है ये आपका शक्ति प्रदर्शन के लिए था, इट मीन्स प्रतिष्ठा प्रदर्शन हेतु था। राजसूय यज्ञ, राजसूय यज्ञ प्रतिष्ठा हेतु था, प्रतिष्ठा प्रदर्शन हेतु। इसका हो जाएगा आपका सिंहासन का सिंहारोहण से संबंधित यज्ञ। अश्वमेध यज्ञ जो है ये आपका रा, राज्य विस्तार के लिए था, तो इसका ऑप्शन ये दो हो जाएगा, राजनीतिक शक्ति बढ़ाने हेतु। और वाजपेयी यज्ञ जो है ये आपका शौर्य दिखाता था, शौर्य, तो इसका तीन हो जाएगा। इस तरह से हमारा एक का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ज़्यादातर जो क्वेश्चन है राजसूय यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ से आता है। नेक्स्ट है, संस्कारों की संख्या कितनी है? तो संस्कारों की संख्या सोलह बताई गई है। नेक्स्ट है, तीन ऋण में शामिल नहीं है, तो तीन ऋण में आपका देव ऋण, पितृ ऋण और ऋषि ऋण है, मगर मातृ ऋण इसमें नहीं है, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है, तो ऋग्वैदिक काल से संबंधित आपका ओसीपी है, गेरुमणि मृदभांड संस्कृति, और उत्तर वैदिक काल से आपका पीजीडब्ल्यू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में अघन्या शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो अघन्य जो शब्द है इसका अर्थ होता है वध न करने योग्य, ये आपका गाय के लिए किया गया है। ये लोग गायों को बहुत मानते थे, अतः इसे अघन्य कहा गया है। निम्नलिखित में से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता था? तो जल और समुद्र का देवता जो है वरुण है। नेक्स्ट है, तीन क्रमों अर्थात पगों में तीनों लोक को लोकों को माप लेने के कारण किसे उपक्रम कहा गया है? तो तीन पगों में तीनों लोक को माप लेने के कारण उपक्रम जो है विष्णु को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुस्मृति किससे संबंधित है? तो मनुस्मृति जो है आपका समाज व्यवस्था संबंधित है। नेक्स्ट है, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? तो गायत्री मंत्र की रचना विश्वामित्र ने किया हुआ है। आप लोग वीडियोस को शेयर नहीं करते हैं, प्लीज़ वीडियो को शेयर किया कीजिए अपने दोस्तों के पास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऋग्वैदिक आर्यों की विशेषता नहीं है? तो ऋग्वैदिक आर्य जैसा कि हम जानते हैं लोहे से परिचित नहीं थे, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बाकी सभी सही हैं। नेक्स्ट है, अछूत की अवधारणा है। तो जो अछूत की अवधारणा सर्वप्रथम धर्मशास्त्रों में दी गई थी, इसका ऑप्शन बी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता था। तो जो पूर्व वैदिक आर्य थे वे प्रकृति पूजा और यज्ञ में विश्वास करते थे। नेक्स्ट है, अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? तो अवेस्ता जो है ईरान से संबंधित है और अवेस्ता में और ऋग्वेद में समानता मिलती है। नेक्स्ट है, किस वेद में सभा को नरिष्ठ अर्थात सामूहिक वाद विवाद या उल्लंघनी कहा गया है? तो सभा को नरिष्ठ कहा गया है अथर्ववेद में। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, अथर्ववेद में ही प्रजापति के दो पुत्रियां सभा और समिति को बताया गया है। नेक्स्ट है, प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है? तो ये जो विवाह सूक्त है ये ऋग्वेद में है। नेक्स्ट है, हमारा विवाह के बारे में है कि कौन सा विवाह कब होता है, मतलब किसको माना गया है। तो यहाँ पे मैंने सभी आठों प्रकार के विवाह दो क्वेश्चन कवर किया हुआ है। तो आपका ब्रह्म विवाह जो है ये है समान वर्ण या समान जाति में विवाह। देव विवाह होता है पुरोहित का पारिश्रमिक से मिली कन्या धन के साथ विवाह। आर्ष विवाह होता है कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुराकर किया गया विवाह। तो गाय या बैल चुरा कर किया गया जो विवाह होता है वो आर्ष विवाह होता है। और प्रजापति विवाह जो है आपका ये बिना दहेज का विवाह माना गया है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा कई एक जगह लिख के, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। उसका सेकंड पार्ट यहाँ पे है, गंधर्व विवाह, आसुर विवाह, राक्षस विवाह और पिशाच विवाह। तो गंधर्व गंधर्व विवाह होता है प्रेम विवाह को, जो लव मैरिज होता था उसको गंधर्व विवाह कहते हैं। आसुर विवाह जो है ये होता है कन्या को खरीद कर किया गया विवाह। और राक्षस विवाह होता है पराजित राजा की कन्या या अपहरण की गई कन्या के साथ विवाह। किसी कन्या को अपहरण करके अगर विवाह कर रहा है तो उसको राक्षस विवाह कहते हैं। और पैशाच विवाह होता है किसी कन्या को गुमराह करके या फिर मानसिक अवस्था सही ना हो जिस कन्या का, उससे विवाह कर लेना, यह आपका पैशाच विवाह होता है। तो इसका भी गुप्तचर विभाग के प्रमुख को कहते थे। तो गुप्तचर विभाग का जो प्रमुख था उसको स्पर्श कहते थे। स्पर्श को आप स्पाई से याद कर सकते हैं, एस पी वाई, स्पाई से। स्पाई में होता है गुप्त, उस हिसाब से याद कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा के अधिकारी को कहते थे। तो राजा के अधिकारियों को रत्निन कहते थे। पूर्व वैदिक काल में सात रत्न होते थे और उत्तर वैदिक काल में सत्रह। इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि अगर आपके दोस्त पढ़ेंगे तो आपका भी पढ़ने में मन लगेगा। धन्यवाद।